Hello everyone, good morning to all of you and welcome to online study point. दोस्तों, आज तो है तीन जनवरी, लेकिन कल की क्लास नहीं हो पाई थी, इसलिए आज की इस वीडियो में हम दो और तीन जनवरी से रिलेटेड Current Affair के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को कवर करने वाले हैं। तो यदि आप लोगों को इस वीडियो की पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे इस मोबाइल एप्लीकेशन को भी इंस्टॉल कर सकते हैं, जिसमें आप लोगों को डेली क्विज, फ्री पीडीएफ और प्रतिदिन के Current Affair का ऑडियो भी मिल सकेगा। यदि आप एनटीपीसी और ग्रुप डी की तैयारी कर रहे हैं तो आप लोगों के लिए एक स्पेशल चैनल लॉन्च किया गया है जिसका नाम है माई एग्ज़ाम, तो इससे भी आप जुड़ सकते हैं, जिसकी भी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है। स्टार्ट करेंगे हमारा पहला क्वेश्चन। हाल ही में विश्व संगीत समारोह में तानसेन सम्मान से किसे सम्मानित किया गया है? तो हाल ही में तानसेन सम्मान से सम्मानित किए गए हैं पंडित सतीश व्यास। तो देखिए, हाल ही में मध्य प्रदेश के ग्वालियर शहर में छियानवे यानी कि छियानवे तानसेन संगीत समारोह का आयोजन किया गया था, जिसके उद्घाटन समारोह में ये जो प्रसिद्ध संतूर वादक हैं पंडित सतीश व्यास, इन्हें इस प्रतिष्ठित तानसेन सम्मान से सम्मानित किया गया है। तानसेन आप सभी जानते हैं, ये अकबर के नौ रत्नों में से एक थे और इन्हें ही श्रद्धांजलि देने के लिए ये प्रतिष्ठित अवार्ड दिया जाता है। अब इन्हें सम्मानित किया गया है मध्य प्रदेश के ग्वालियर में। तो आप एक चीज़ यहाँ से रिलेट कर सकते हैं, कुछ दिन पहले मैंने आप लोगों को बताया था कि हाल ही में यूनेस्को के द्वारा मध्य प्रदेश के दो शहरों को, एक तो है ग्वालियर, दूसरा है ओरछा, इन दोनों को ही यूनेस्को के वर्ल्ड हेरिटेज सिटी के लिस्ट में शामिल किया गया। अब इस क्वेश्चन में बात की जा रही है सम्मान की, तो देखिए ऑप्शन में जो मैंने तीन नाम लिखे हैं ये मोस्ट इंपॉर्टेंट सम्मान से ही रिलेटेड है, जो कि अक्सर एग्जाम का पार्ट बनते हैं। सबसे पहले यदि हम बात करें अखितम नंबूतरी की, तो देखिए इसी साल इन्हें पचपनवें ज्ञानपीठ अवार्ड से नवाजा गया और ज्ञानपीठ अवार्ड से इन्हें सम्मानित तो किया गया, लेकिन इसी साल इनका निधन भी हो चुका है। अब यदि हम बात करें वासुदेव मोहे की, तो इन्हें उनतीसवें सरस्वती सम्मान 2019 से सम्मानित किया गया। हालांकि यह अवार्ड इन्हें इस साल प्रदान किया गया है। उनतीसवें सरस्वती सम्मान से सम्मानित किए गए हैं वासुदेव मोहे, इनकी रचना चेकबुक के लिए। यदि हम बात करें नासिरा शर्मा की, तो इन्हें व्यास सम्मान 2019 से सम्मानित किया गया है। व्यास सम्मान ये तो है 2019 का, लेकिन ये भी इसी साल सम्मानित की गई हैं, इनकी रचना कागज की नाव के लिए। अब देखिए, जब न्यू ईयर के दिन मैंने आप लोगों को बताया था कि आप लोगों के लिए एक सरप्राइज़ है, सरप्राइज़ ये था कि जनवरी से दिसंबर तक के जितने भी Current Affair हैं ये टॉपिक वाइज आप लोगों के लिए कवर कराए गए हैं। जैसे कि एनटीपीसी के एग्ज़ाम चल रहे हैं और आने वाले आपके जो भी एग्ज़ाम हैं, इन सभी को ध्यान में रखते हुए ये जो पीडीएफ है ये आप लोगों के लिए तैयार की गई है और इस हिसाब से इसे तैयार किया गया है कि आपके एग्ज़ाम में Current Affair का एक भी क्वेश्चन मिस ना हो। देखिए, मैंने इसे लॉन्च किया था एक जनवरी को, लेकिन लिंक वर्क नहीं कर रही थी, कुछ टेक्निकल इशू के कारण ये लॉन्च नहीं हो पाई थी, तो इसे आप अब परचेस कर सकते हैं।
जिसका प्राइस है फोर्टी नाइन रुपीज़। ये ऑफ़र में आप लोगों को अब उनचास रुपये में मिल रही है, जिसमें कि पिछले एक साल के जितने भी इंपॉर्टेंट Current Affair के क्वेश्चन हैं ये सभी टॉपिक वाइज कवर कराए गए हैं with detailing with extra fact, तो इसे आप परचेस कर सकते हैं। हाल ही में इसरो के अध्यक्ष का कार्यकाल बढ़ाया गया है, इनका नाम क्या है? तो इसरो के अध्यक्ष आप सभी जानते ही हैं, इनका नाम है के सिवान। देखिए इनका जो कार्यकाल है ये भी जनवरी में समाप्त होने वाला था, मतलब कि फोर्टीन्थ ऑफ जनवरी 2021 में इनका कार्यकाल समाप्त हो रहा था, ये रिटायर होने वाले थे। लेकिन अब के सिवान का जो कार्यकाल है ये अगले एक साल तक, मतलब कि अब इनका कार्यकाल 2022 तक बढ़ा दिया गया है। यदि हम बात करें के सिवान की, तो ये इसरो में 1982 में शामिल हुए थे और 2018 से ये इसरो के अध्यक्ष के रूप में कार्य कर रहे हैं। अब यदि हम बात करें भारत की space agency Indian Space Research Organisation के बारे में, तो इसकी स्थापना हुई थी 1969 में, हेडक्वार्टर स्थित है बैंगलोर कर्नाटक में। और अध्यक्ष तो मैंने बता ही दिया है के शिवान है। इन्हें कुछ समय पहले ही वॉन कर्मन पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। और किसके द्वारा सम्मानित किया गया था? आई ए ए के द्वारा, यानी कि इंटरनेशनल एकेडमी ऑफ एस्ट्रोनॉटिक्स के द्वारा। अब देखिए यहाँ बात की जा रही है इसरो की, तो इससे रिलेटेड एक मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट याद रखेंगे आप। हाल ही में भारतीय परिसंपत्तियों की रक्षा करने के लिए, मतलब कि अंतरिक्ष में जो भारतीय परिसंपत्तियां हैं उनकी रक्षा करने के लिए इसरो के द्वारा नेत्रा लॉन्च किया गया। अब यहाँ नेत्रा की फुल फॉर्म बनती है network network for space object tracking and analysis, इसे लॉन्च किया गया इसरो के द्वारा। इसके अलावा इसरो के द्वारा पिछले ही साल एक अर्धमानव रोबोट भी लॉन्च किया गया, इसका नाम क्या है? व्योम मित्र। अब एक और चीज़ आप कनेक्ट कर सकते हैं, देखिए इस साल, मतलब कि इस साल तो नहीं कह सकते, जो बीता वर्ष था 2020, तो 2020 में इसरो के द्वारा लॉन्च की गई पहली सैटेलाइट ये कौन सी थी? तो ये थी जी सैट थर्टी, जिसे कि जनवरी 2020 में लॉन्च किया गया। और इसरो की 2020 की अंतिम, या आप कह सकते हैं बयालीसवां सैटेलाइट ये लॉन्च किया गया, जिसका नाम है सी एम एस ज़ीरो वन। इसके बारे में मैंने आप लोगों को पढ़ाया भी है, जो कि लॉन्च किया गया दिसंबर में, और जी सैट थर्टी ये लॉन्च किया गया जनवरी में। अब यहाँ बात की जा रही है कार्यकाल बढ़ाने की, तो डी आर डी ओ के जो अध्यक्ष हैं जिनका नाम है जी सतीश रेड्डी जी, इनका कार्यकाल भी दो साल के लिए बढ़ाया गया है। के के वेणुगोपाल जो कि प्रेजेंट टाइम में हमारे अटॉर्नी जनरल हैं। अटॉर्नी जनरल कौन होते हैं? तो ये भारत सरकार के मुख्य कानूनी सलाहकार होते हैं, तो इनका भी कार्यकाल अगले एक साल के लिए बढ़ाया गया है। जबकि तुषार मेहता जो कि हैं सॉलिसिटर जनरल, और सॉलिड सॉलिसिटर जनरल ये कौन होते हैं? तो अटॉर्नी जनरल के बाद भारत सरकार के दूसरे मुख्य कानूनी सलाहकार ये होते हैं सॉलिसिटर जनरल। और सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता भी तुषार मेहता का भी कार्यकाल तीन साल के लिए बढ़ाया गया है।
हाल ही में ऑस्ट्रेलिया को पीछे छोड़कर आईसीसी टेस्ट रैंकिंग में कौन टॉप पर रहा है? तो देखिए, हाल ही में जो न्यूजीलैंड है इसने ऑस्ट्रेलिया को पीछे छोड़ते हुए आईसीसी टेस्ट रैंकिंग में नंबर वन स्थान हासिल कर लिया है। तो सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे ऑस्ट्रेलिया के बारे में, सॉरी न्यूजीलैंड के बारे में। तो ये है न्यूजीलैंड की लोकेशन। न्यूजीलैंड के पास में ये जो आप देख रहे हैं ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया के पास ये जो छोटे छोटे द्वीप हैं ये सभी मिलकर कहलाते हैं ओशिनेशिया। इसे आप थोड़ा जूम करके भी देख सकते हैं। ये है न्यूजीलैंड और न्यूजीलैंड के कुछ यहाँ पास विश्व का आठवां महाद्वीप खोजा गया है जिसका नाम है जीलैंडिया। यहाँ हम बात कर रहे हैं न्यूजीलैंड की, तो इसकी कैपिटल है वेलिंगटन, करेंसी है डॉलर। हाल ही में यहाँ की दोबारा से प्राइम मिनिस्टर बनाई गई हैं, इनका नाम क्या है? तो इनका नाम है जेसिका अर्डन। और न्यूजीलैंड की कैबिनेट में शामिल होने वाली पहली भारतीय यानी कि भारतीय मूल की ये जो पहली महिला बनी है इनका नाम है प्रियंका राधाकृष्णन। इसके अलावा न्यूजीलैंड का ये जो आप ऊपरी हिस्सा देख रहे हैं और ये जो नीचे वाला हिस्सा देख रहे हैं, इन दोनों के बीच में एक स्ट्रेट है जिसका नाम है कुक स्ट्रेट। यदि आप current से रिलेट करेंगे तो हाल ही में जो इंडेक्स रिलीज़ किया गया, इंडेक्स का नाम है human freedom index. Human freedom index, इसमें जो न्यूजीलैंड है ये रहा था टॉप पर, अपने देश भारत की रैंकिंग है वन वन वन। आप लोगों के लिए रेलवे की ये जो स्पेशल ई बुक लॉन्च की गई है, जो कि खासकर रेलवे के लिए मतलब कि एनटीपीसी और ग्रुप डी के लिए लॉन्च की गई है, इसका प्राइस आप लोगों के लिए घटाकर फोर्टी नाइन रुपीज़ कर दिया गया है, तो इसे भी आप परचेस कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में सेल की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी है? तो देखिए, इनके नाम की घोषणा तो काफ़ी समय पहले कर दी गई थी, लेकिन नए साल से इन्होंने पदभार भी संभाल लिया है। तो अब steel authority of India limited की पहली महिला अध्यक्ष ये बन गई हैं सोमा मंडल। और सोमा मंडल इन्होंने किनका स्थान लिया है? अनिल कुमार चौधरी का। यदि हम बात करें सेल की, तो इसकी स्थापना हुई थी 1954 में, हेडक्वार्टर स्थित है नई दिल्ली में। सेल से ही रिलेटेड एक मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट आप याद रखेंगे जो कि current से ही रिलेटेड है। हाल ही में golden peacock environment management award 2020 से किसे सम्मानित किया गया है? तो ये सेल को ही सम्मानित किया गया है। अब इस क्वेश्चन में बात की जा रही है पहली महिला की, तो ऑप्शन भी मैंने कुछ ऐसे सेट किए हैं जिससे कि आप कुछ current के क्वेश्चन को रिलेट कर सकते हैं। जैसे कि हाल ही में जो पूजा देवी है ये जम्मू कश्मीर की पहली महिला बस ड्राइवर बनी है। विनी महाजन, तो ये भी हाल ही में पंजाब की पहली महिला मुख्य सचिव बनी है। एम वीरलक्ष्मी जो कि बिलोंग करती हैं तमिलनाडु से, और ये भी हाल ही में भारत की पहली महिला एम्बुलेंस ड्राइवर बन गई हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने किस मिसाइल प्रणाली के निर्यात को मंजूरी दी है? तो देखिए, ये क्वेश्चन सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसे आप ध्यान से पढ़िएगा। तो हाल ही में जो केंद्रीय मंत्रिमंडल है इसने आकाश मिसाइल के निर्यात को मंजूरी दे दी है। अब इस क्वेश्चन के बारे में मैं आप लोगों को बेसिक से बताऊंगी। यहाँ हम बात कर रहे हैं रक्षा प्रणाली की, तो इसे आप समझिएगा। जो अपना देश भारत है इसने अभी हाल ही में एक रक्षा निर्यात नीति जारी की थी।
और भारत के द्वारा ये जो रक्षा निर्यात नीति जारी की गई थी, इसमें 2025 तक 25 बिलियन डॉलर के हथियारों के निर्यात का लक्ष्य रखा गया था। मतलब कि भारत ने ऐसा टारगेट रखा था कि आने वाले पाँच सालों में, मतलब कि 2025 तक जो भारत है ये 25 बिलियन डॉलर के हथियारों का निर्यात करेगा दूसरे देशों को। और इसी के लिए रक्षा क्षेत्र में विदेशी प्रत्यक्ष निवेश निवेश ये बढ़ा करके 74% कर दिया गया था। अब भारत ने किस मिसाइल के निर्यात को मंजूरी दी है? आकाश के। तो इसके बारे में आप समझेंगे। देखिए, ये बात है 1984 की। भारत के जो मिसाइल मैन कहे जाते हैं एपीजे अब्दुल कलाम जी, इनके द्वारा बैलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम, मतलब कि भारत का स्वयं का बैलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम ये विकसित करने का विचार किया गया और इस प्रोग्राम के अंतर्गत पांच मिसाइलों को विकसित किया गया। ये पांच मिसाइल कौन-कौन सी है, तो इसे आप ऐसे याद रख सकते हैं, इन पांच मिसाइलों का नाम है पटना। अब ये कौन-कौन सी मिसाइल है, तो पहली मिसाइल है पृथ्वी, दूसरी है Akash, T for Trishul, N for Nag और ए फॉर अग्नि। इन पांच मिसाइलों को विकसित किया गया। अब इस क्वेश्चन में हम डिस्कस करने वाले हैं आकाश मिसाइल के बारे में। तो अब आप समझिएगा ये जो आकाश मिसाइल है ये कैसी मिसाइल है, क्योंकि कई बार एग्जाम में मिसाइल का टाइप भी पूछ दिया जाता है। तो ये है सरफेस टू एयर मिसाइल। अब जो सरफेस टू एयर वॉर करती है ये कैसी मिसाइल होती है, ये होती है सेमी बैलिस्टिक मिसाइल। अच्छा, मैं आप लोगों को यहाँ से ये भी बेसिक बता दूँ, आप लोग यदि कंफ्यूज ना हो तो तीन प्रकार की मिसाइलें होती हैं। अक्सर मैंने आप लोगों को पढ़ाया भी है। ये तीन प्रकार की मिसाइलें कौन-कौन सी हैं? एक तो होती है बैलिस्टिक मिसाइल, दूसरी होती है क्रूज मिसाइल और तीसरी होती है सेमी बैलिस्टिक मिसाइल। तो वन बाय वन हम समझेंगे। देखिए, पहले मैंने क्या बताया है, बैलिस्टिक मिसाइल। तो देखिए, ऐसी मिसाइल जैसे कि ये है मिसाइल और ये है टारगेट। टारगेट को कुछ इस तरह से भेदे, ऊर्ध्वाधर जाकर के टारगेट को इस तरह भेदे, तो ये कहलाती है मतलब कि सरफेस टू सरफेस। आप देख रहे हैं मिसाइल सरफेस में है और टारगेट भी सरफेस में है। कुछ इस तरह से सरफेस टू सरफेस वॉर करे, ये मिसाइल कहलाती है बैलिस्टिक मिसाइल। दूसरा टाइप होता है क्रूज मिसाइल का। अब क्रूज मिसाइल ये कैसी होती है, जैसे कि ये है मिसाइल और ये है टारगेट, तो इसे समानांतर भेदे कुछ इस तरह से, तब ये कहलाती है क्रूज मिसाइल। फिर तीसरा टाइप मैंने बताया है सेमी बैलिस्टिक मिसाइल। अब ये कैसी होती है, जैसे कि ये है मिसाइल और ये जैसे कि आपने देखा है कि ये पूरा इस तरह से जा रहा है। जो सेमी बैलिस्टिक मिसाइल होती है ये आधी जाती है, मतलब कि हवा में कुछ इस तरह से टारगेट को भेदती है। तो जो आकाश मिसाइल है ये कैसी मिसाइल है? ये है सरफेस टू एयर वॉर करने वाली सेमी बैलिस्टिक मिसाइल। थोड़ा यदि आप इसके बारे में और जानना चाहें तो रशिया की एक मिसाइल है जो कि पूरे वर्ल्ड में काफ़ी चर्चे में रही है, इसका नाम है एस फोर हंड्रेड मिसाइल। अब एस फोर हंड्रेड मिसाइल ये क्या है? तो ये एक ballistic missile, ballistic missile defence system है। अब देखिए यहाँ मैंने बताया है मिसाइल मतलब कि बैलिस्टिक मिसाइल। अब ये डिफेंस सिस्टम क्या है? तो देखिए मिसाइल का मतलब तो ये होता है कि भारत ने अपने देश की रक्षा के लिए मान लीजिए चाइना पर ही कोई मिसाइल छोड़ दी ताकि भारत की रक्षा हो सके। अब ये जो डिफेंस सिस्टम मिसाइल है ये क्या है? कहने का मतलब ये है कि मान लीजिए यदि कोई पड़ोसी देश भारत के ऊपर आक्रमण कर रहा है, मतलब कि उसने भारत की ओर कोई मिसाइल छोड़ दी है, तो उसे हवा में ही समाप्त करने वाली, मतलब कि भारत के ऊपर आने वाली मिसाइल को हवा में ही नष्ट करने वाली ये जो मिसाइल होती है, मतलब कि ये जो सिस्टम होता है, ये कहलाता है बैलिस्टिक मिसाइल डिफेंस सिस्टम, जिसका एक एग्जाम्पल है एस फोर हंड्रेड और इसी का एक एग्जाम्पल है जो कि है आकाश, और इसीलिए ये चर्चे में आया है। और ये तो आपने इसलिए और भी याद रखना है, मतलब कि ये जो मिसाइल है ये चर्चे में इसलिए भी है क्योंकि ये पूरी तरह से स्वदेश निर्मित तो है ही, और इस आकाश मिसाइल को खरीदने में नौ देशों ने रुचि भी दिखाई है, इसलिए ये काफ़ी चर्चे में भी है, तो इसे आप याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में भारत के पहले स्वदेशी रूप से डिज़ाइन और विकसित किए गए एयर ड्रॉप्ड कंटेनर का क्या नाम है? तो इसका नाम है सहायक एनजी। अब इसे भी आप समझेंगे, यहाँ जो टर्म लिखा हुआ है एयर ड्रॉप्ड कंटेनर, तो इसे आप सबसे पहले इमेज में देख सकते हैं, ये है एयर ड्रॉप्ड कंटेनर। अब इसका क्या मतलब है? तो ये है कंटेनर। अब टर्म लिखा हुआ है एयर ड्रॉप, मतलब कि हवा में जाकर के इस कंटेनर को ड्रॉप कर देना, यही है एयर ड्रॉप कंटेनर। अब इसका क्या काम है? तो देखिए, जैसे कोई मिशन चालू किया जाता है, मान लीजिए इंडियन नेवी के द्वारा कोई मिशन चलाया जा रहा है और उन्हें कोई सामान की ज़रूरत है, तब इसे हवा के माध्यम से, मतलब कि वायु मार्ग से ले जा कर के इसे छोड़ दिया जाएगा। खास बात यह है कि इस कंटेनर में जो भी सामान रखा जाएगा, मतलब कि इसके अंदर जो भी सामान रखा हुआ है, इसे आकाश से ज़मीन में फेंकने पर या कहीं भी फेंका जाता है, मान लीजिए पानी में भी फेंका गया है, तो ये एयर टाइट है, मतलब कि इसे कोई नुकसान नहीं होगा। और मान लीजिए जब आकाश से इसे ज़मीन में फेंका जाएगा तो ये भी तो हो सकता है कि इसका पता ना चले कि ये कहाँ गया है, गुम भी तो सकता है, लेकिन ऐसा नहीं है। ये जो कंटेनर है इसमें जीपीएस सिस्टम की सुविधा दी गई है, मतलब कि इसे जीपीएस के माध्यम से ट्रैक भी किया जा सकेगा और इसी के लिए ये काफ़ी चर्चे में भी है।
और ये भारत की पहल है। भारत की पहल तो है ही, लेकिन इसे डेवलप किसके द्वारा किया गया है? डीआरडीओ के द्वारा। तो डीआरडीओ के द्वारा भी हाल ही में सहायक एनजी नाम का एक एयर ड्रॉप्ड कंटेनर विकसित किया गया है। अब देखिए, इस क्वेश्चन में बात की जा रही है साइंस एंड टेक्नोलॉजी की, मतलब कि भारत ने स्वदेशी रूप से विकसित किसी चीज़ को डेवलप किया है, तो आप अदर ऑप्शन को रिलेट कर सकते हैं जो कि current से ही रिलेटेड है। तो हाल ही में इसी डीआरडीओ के द्वारा भारत का पहला स्वदेश निर्मित एक ड्रोन डेवलप किया गया जिसका नाम है भारत ड्रोन, और इसे डीआरडीओ के द्वारा डेवलप करके इंडियन आर्मी को सौंप दिया गया एलएसी वाले एरिया में निगरानी रखने के लिए। जो आईआईटी मद्रास है, इसके द्वारा भारत का पहला स्वदेशी माइक्रो प्रोसेसर लॉन्च किया गया जिसका नाम रखा गया शक्ति। और अभी हाल ही में जो हमारा नीति आयोग है, नीति आयोग के द्वारा भारत का अपना पहला क्लाउड स्टोरेज सिस्टम लॉन्च किया गया जिसका नाम रखा गया डिजी बॉक्स, जिसमें कि आप टू जी बी डेटा ये फ्री में रख सकते हैं और इससे ज़्यादा रखने के लिए आप लोगों को प्लान खरीदना होगा। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस मंत्रालय ने दुनिया भर में भारतीय समुदायों के लोगों को जोड़ने के लिए एक वैश्विक प्रवासी रिश्ता पोर्टल और एप्लीकेशन लॉन्च किया है? तो ये भी हाल ही में लॉन्च किया गया है विदेश मंत्रालय के द्वारा। अब इस क्वेश्चन में समझाने जैसा तो कुछ भी नहीं है। तो विदेश मंत्रालय ने अभी हाल ही में दुनिया भर में भारतीय समुदाय के लगभग 3.12 करोड़ लोगों को जोड़ने के लिए प्रवासी रिश्ता पोर्टल और एप्लीकेशन लॉन्च किया है। तो ये जो एप्लीकेशन होगा इसका इस्तेमाल भारतीय समुदाय के लोग और भारतीय नागरिक करेंगे, और जो वेब पोर्टल होगा, वेब पोर्टल का इस्तेमाल मिशन द्वारा किया जाएगा। यदि हम बात करें कि प्रेजेंट टाइम में हमारे विदेश मंत्री कौन हैं, तो ये हैं एस जयशंकर। विदेश सचिव तो ये हैं हर्षवर्धन श्रृंगला। देखिए, हाल ही में कुछ और मंत्रालयों के द्वारा कुछ एप्लीकेशन और पोर्टल लॉन्च किए गए हैं, जैसे कि हाल ही में जो शिक्षा मंत्रालय है इसके द्वारा युक्ति पोर्टल लॉन्च किया गया। युक्ति यानी कि young India combating COVID nineteen with knowledge technology and innovation. शिक्षा मंत्रालय का नाम पहले मानव संसाधन विकास मंत्रालय था। यदि हम बात करें टूरिज्म मिनिस्ट्री की, तो देखिए कोरोना काल में कुछ विदेशी जो कि भारत घूमने आए थे, ये लॉकडाउन के कारण यहीं फंस गए, तो इनकी हेल्प के लिए जो पर्यटन मंत्रालय है इनके द्वारा stranded in India portal launch किया गया था। यदि हम बात करें आवासीय एवं शहरी विकास मंत्रालय की, तो हाल ही में आवासीय और शहरी मामलों के मंत्रालय के द्वारा ई संपदा पोर्टल लॉन्च किया गया है। हाल ही में भारतीय रेलवे के नए चेयरमैन और सीईओ कौन बने हैं? तो इनके नाम की घोषणा पहले की जा चुकी थी, ये बन गए हैं सुनीत शर्मा। और प्रेजेंट टाइम में हमारे रेल मंत्री कौन हैं? तो ये हैं पीयूष गोयल जी। पीयूष गोयल जी ये भारतीय रेलवे के चवालीसवें क्रम के रेल मंत्री हैं। आपसे यदि पूछा जाए कि स्वतंत्र भारत के पहले रेल मंत्री ये कौन थे, तो ये थे जॉन मथाई। और भारतीय रेलवे के चेयरमैन सीईओ ये बने हैं सुनीत शर्मा। यदि हम बात करें भारतीय रेलवे बोर्ड की, यानी कि रेलवे बोर्ड का जो गठन है ये हुआ था 1905 में, हेडक्वार्टर स्थित है नई दिल्ली में। तो देखिए हाल ही में, मतलब कि अभी पिछले क्वेश्चन में मैंने आप लोगों को बताया था कि इसरो ने अंतरिक्ष में भारतीय संपत्तियों की, मतलब कि भारतीय परिसंपत्तियों की रक्षा के लिए नेत्रा लॉन्च किया। सेम उसी तरह से जो इंडियन रेलवे है इसके द्वारा रेलवे परिसंपत्तियों की रक्षा करने के लिए एक ड्रोन लॉन्च किया गया जिसका नाम है निंजा। तो ये भी आप याद रख सकते हैं। इस क्वेश्चन में बात की जा रही है अपॉइंटमेंट की, तो हाल ही में भारतीय मूल के जो संदीप कटारिया है ये बाटा के ग्लोबल सीईओ के रूप में अपॉइंट होने वाले पहले भारतीय बने हैं। बाटा जो कि एक फुटवेयर ब्रांड है, इसका हेडक्वार्टर स्थित है लॉजन स्विट्जरलैंड में। भारत के ही जो अशोक लवासा है इनकी नियुक्ति एशियन डेवलपमेंट बैंक के उपाध्यक्ष के रूप में की गई है। जीसी मुर्मू ये भी हाल ही में हमारे सीएजी यानी कि कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल बने हैं। और इन्होंने मतलब कि जो जीसी मुर्मू हैं ये पहले जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल थे, तो अब जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल ये बन गए हैं मनोज सिन्हा और जीसी मुर्मू बन गए हैं सीएजी। और योजनाओं से रिलेटेड मोस्ट इंपॉर्टेंट जो 60 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इसके लिए एक वीडियो अपलोड किया गया है, आप लोग देख सकते हैं। हाल ही में यूके न्यू ईयर ऑनर्स सूची में नाइटहुड उपाधि से किसे सम्मानित किया गया है? तो ये भी हाल ही में सम्मानित किए गए हैं लुइस हैमिल्टन। अब इसे आप समझिएगा, देखिए जो ब्रिटेन की महारानी है एलिजाबेथ द्वितीय, इनके द्वारा हर नए साल की शुरुआत पर अलग-अलग क्षेत्रों में उत्कृष्ट काम करने वालों के सम्मान में ये लिस्ट जारी की जाती है, जो कि ब्रिटेन का सबसे बड़ा नागरिक सम्मान भी है। और इसी ऑनर्स की सूची में नाइटहुड उपाधि से सम्मानित किए गए हैं लुइस हैमिल्टन, जो कि एक फार्मूला वन रेसर हैं, ये मर्सिडीज़ के ड्राइवर हैं और इंग्लैंड से बिलोंग करते हैं। यदि हम अदर ऑप्शन को डिस्कस करें तो हाल ही में पुर्तगाल के जो स्टार फुटबॉलर हैं क्रिस्टियानो रोनाल्डो, इन्हें प्लेयर ऑफ द डिकेड ये घोषित किया गया। जबकि हाल ही में फीफा बेस्ट प्लेयर ये मेंस कैटेगरी में चुने गए हैं पोलैंड के रॉबर्ट लेवांडोव्स्की और वुमेन कैटेगरी में चुनी गई हैं इंग्लैंड की लूसी ब्रॉन्ज। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में भारत के सड़सठवें ग्रैंड मास्टर कौन बने हैं? तो मैं आप लोगों को पहले ही बता दूं, जीएम यानी कि ग्रैंड मास्टर का ये जो खिताब है ये शतरंज में यानी कि चेस में दिया जाता है। और अभी हाल ही में भारत के सड़सठवें ग्रैंड मास्टर ये बन गए हैं मेंडोका, इनकी उम्र है 14 ईयर और ये बिलोंग करते हैं गोवा से। बाकी ऑप्शन को भी आप रिलेट कर सकते हैं, जैसे कि ये बने हैं सड़सठवें ग्रैंड मास्टर। पिछले ही साल जो जी आकाश है ये भारत के छाछठवें ग्रैंड मास्टर बने, जो कि तमिलनाडु से बिलोंग करते हैं। इसके अलावा जो रौनक साधवानी है ये भारत के पैंसठवें ग्रैंड मास्टर बने थे, जो कि बिलोंग करते हैं नागपुर महाराष्ट्र से। नागपुर जिसे संतरा नगरी के नाम से भी जाना जाता है। तो ये तो हैं सड़सठवें जो कि current से रिलेटेड है। यदि आपसे पूछा जाए कि भारत के पहले ग्रैंड मास्टर ये कौन है, तो ये हैं विश्वनाथन आनंद।
इसके अलावा राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार, जो कि भारत में खेल जगत का सर्वोच्च अवार्ड माना जाता है, इसके भी पहले विजेता ये विश्वनाथन आनंद ही हैं। कल जो मैंने आप लोगों से सवाल पूछा था इसका राइट आंसर था डॉक्टर मैनी। अब आप लोगों के लिए आज का सवाल है, एशिया के सबसे अमीर व्यक्ति कौन बने हैं? तो इसका जो भी आंसर है कमेंट बॉक्स में बताना है। और आप लोग सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं, न्यू ईयर लग चुका है, चैनल का टारगेट फोर मिलियन है, इसे जल्द से जल्द कंप्लीट करिए। इस वीडियो को एटलीस्ट पाँच स्टडी रिलेटेड ग्रुप में शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो आज के लिए इतना ही, थैंक यू सो मच.